नमस्कार प्रिय मित्रों, आज मैं आपको कन्या लग्न वालों के लिए अप्रैल 2022 का प्रेडिक्शन बताने जा रहा हूं। यह चार्ट है गोचर में घूम रहे ग्रहों का, जो अभी की ग्रहों की पोजीशन दिखा रहे हैं। पहले और दूसरे घर में कोई ग्रह नहीं है। तीसरे घर में केतु बैठे हैं। 12 अप्रैल को केतु आपके दूसरे घर में चले जाएंगे। चौथे घर में कोई ग्रह नहीं है। पांचवें घर में मंगल और शनि बैठे हैं। मंगल 7 अप्रैल को और शनि 29 अप्रैल को आपके छठे घर में चले जाएंगे। छठे घर में गुरु और शुक्र बैठे हैं। गुरु 13 अप्रैल को और शुक्र 27 अप्रैल को आपके सातवें घर में चले जाएंगे। सातवें घर में सूर्य और बुध बैठे हैं। सूर्य 14 अप्रैल को और बुध 8 अप्रैल को आपके आठवें घर में चले जाएंगे और बुध इसी महीने 24 अप्रैल को आपके नववें घर में चले जाएंगे। आठवें घर में कोई ग्रह नहीं है। नववें घर में राहु बैठे हैं। 12 अप्रैल को राहु आपके आठवें घर में चले जाएंगे। दसवें, ग्यारहवें और बारहवें घर में कोई ग्रह नहीं है। बुध आपके लग्नेश है और दसवें घर के मालिक हैं। बुध आपके सातवें में घर में बैठे हैं। बुध अपनी नीच राशि में बैठे हैं, जिसकी वजह से आपकी मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है। पति पत्नी के बीच में वाद विवाद होंगे। बिजनेस पार्टनरशिप में प्रॉब्लम होगी। 8 अप्रैल को बुध आपके आठवें घर में चले जाएंगे। बुध यहां भी आपको अच्छा फल नहीं देंगे। 24 अप्रैल को बुध आपके नववें घर में चले जाएंगे। आपको बुध का थोड़ा अच्छा फल मिल पाएगा। आपको भाग्य का साथ मिलेगा, पिता का सपोर्ट मिलेगा, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, आपके रुके हुए काम पूरे हो जाएंगे। शुक्र आपके दूसरे और नववें घर के मालिक हैं। शुक्र आपके छठे घर में बैठे हैं। समय के दौरान आप पैसों की सेविंग नहीं कर पाएंगे, लेकिन मौज शौक और खाने पीने के लिए यह समय अच्छा रहेगा। 27 अप्रैल को शुक्र आपके सातवें घर में चले जाएंगे। शुक्र मीन राशि में उच्च के हो जाते हैं। मैरिज लाइफ में जो प्रॉब्लम चल रही थी वह दूर हो जाएगी। पति पत्नी के रिलेशन अच्छे रहेंगे। बिजनेस पार्टनरशिप में जो प्रॉब्लम थी वह भी दूर हो जाएंगी। मंगल आपके तीसरे और छठे घर के मालिक हैं। मंगल आपके पांचवें घर में बैठे हैं। इस समय के दौरान गर्भवती महिलाओं को ध्यान रखना चाहिए। मंगल 7 अप्रैल को आपके छठे घर में चले जाएंगे। शनि भी 29 अप्रैल को छठे घर में आ जाएंगे। मंगल और शनि में आपस में शत्रुता होने की वजह से आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। इस समय के दौरान आपको वाहन चलाते वक्त ध्यान रखना चाहिए। आपको एक्सीडेंट और चोट चपेट भी लग सकती है। गुरु आपके चौथे और सातवें घर के मालिक हैं।
गुरु आपके छठे घर में बैठे हैं। इस समय के दौरान आपके पत्नी या पत्नी की हेल्थ खराब रहेगी। आपकी मां की हेल्थ भी खराब रह सकती है। थर्टीन अप्रैल को गुरु आपके सातवें घर में चले जाएंगे। इस समय में आपकी पति या पत्नी और आपकी मां की हेल्थ में सुधार होगा। गुरु यहां अपनी ही राशि में होंगे, जिसकी वजह से आपकी मैरिज लाइफ अच्छी रहेगी। जिन लोगों की शादी नहीं हुई, उनकी शादी हो सकती है। बिजनेस में आपको फायदा हो सकता है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा। इस समय में आप नई प्रॉपर्टी या नया वाहन खरीद सकते हैं। शनि आपके पांचवें और छठे घर के मालिक हैं। शनि अपनी ही राशि में बैठे हैं। इस समय में आपको शेयर बाजार में पैसे इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। पेट के रिलेटेड एसिडिटी और गैस की प्रॉब्लम रहेगी। पढ़ाई में प्रॉब्लम होगी। 29 अप्रैल को शनि आपके छठे घर में चले जाएंगे। आपके कर्ज दूर हो जाएंगे। आपके दुश्मन भी आपसे दूर चले जाएंगे। राहु आपके नववें घर में बैठे हैं। साल के बाद राहु राशि परिवर्तन करके आपके आठवें घर में चले जाएंगे। सूर्य आपके सातवें घर में बैठे हैं। 14 अप्रैल को सूर्य आपके आठवें घर में चले जाएंगे। सूर्य अपनी उच्च राशि में बैठे हैं, लेकिन सूर्य और राहु एक साथ होने से सूर्य को ग्रहण लग जाएगा। समय के दौरान आपके ससुराल वालों के साथ रिलेशन खराब हो सकते हैं। आपको अपनी स्पीच पर कंट्रोल करना होगा। आपको आदित्य हृदय स्त्रोत और विष्णु सहस्त्रनाम के पाठ करने चाहिए। तो यह था कन्या लग्न वालों के लिए अप्रैल 2022 का प्रेडिक्शन। ऐसी और भी जानकारी के लिए देखते रहें हमारी चैनल। नमस्कार।